नमस्कार, आप देख रहे हैं BT News Bihar, मैं हूं आपके साथ गोपाल कुमार। अभी हम मौजूद हैं मधोपुर में, जो कि यहाँ का कुछ आकर्षित दृश्य हम आपको दिखाते हैं। और ये वाटिका है, वाटिका। और इस यहाँ के जो गार्ड साहब हैं और कुछ यहाँ के आप कौन हैं, स्टाफ हैं, इनसे हम इस पार्क का कुछ खासियत जानते हैं। तो एक्चुअली आपका नाम क्या है?
मेरा उमा शंकर राय है।
उमाशंकर राय जी से हम बात करते हैं। इसका खासियत क्या है इस पार्क का?
इसमें रुद्राक्ष का पौधा है, चंदन का तीन क्वालिटी का है, सफ़ेद चंदन, पीला चंदन और लाल चंदन।
अच्छा
और रुद्रवन है, जैसे जो भगवान शिव पर चढ़ते हैं वो उस सब फूल मिल जाएगा यहाँ पर।
अच्छा, एक्चुअली यहाँ कहाँ कहाँ से लोग घूमने के लिए आते हैं?
यानी हर स्टेट के आते हैं।
हर स्टेट का आते हैं। जैसे देवघर कोई जाते होंगे तो हाँ खास करके घूमने के लिए आते हैं।
हाँ हाँ।
और यहाँ क्या क्या घूमने का जगह है, क्या क्या चीज़ यहाँ देखने को मिल जाता है?
यहाँ वाटिका है, इसमें फूल पत्ती वगैरह देखने को मिलेगा।
और बोला गया झरना भी है इस यहाँ पे झरना भी है, वो भी आपको हम दिखाते हैं।
हाँ झरना तो सामने में है।
यहाँ अच्छा सा एक झरना है जहाँ से पानी हरदम गिरते रहता है। और यहाँ कुछ मतलब बच्चे उच्चे आते हैं,
यहाँ बच्चे के खेलने के लिए बगल में झूला है।
झूला भी लगा हुआ है।
जी।
और यहाँ कुछ खासियत और चंदन वगैरह वगैरह जो भी पेड़ पौधे सब लगे हुए हैं।
हाँ।
और यहाँ मतलब झरना भी लगा हुआ है, झरना तालाब भी है।
तालाब भी है, तीन ठो तालाब भी है।
तालाब का नाम बता दीजिएगा।
तालाब का नाम नहीं है।
तालाब का नाम नहीं जानते हैं, लेकिन झरना भी लगा है, लगाया गया है। और हम यहाँ के यहाँ अरे हर एक सा पौधा, जैसे ये आ, केला, केला है ना, केला का सौ प्लांट है। और, और ये अशोक, अशोक का आ, अशोक का पेड़ है। और यहाँ वो देख दिखा देना चाहते हैं, वो झरना है। और उधर बच्चे का झूला भी लगा हुआ है। और कुछ यात्री लोग बैठे हुए हैं और घूमने के लिए आए हैं और आते हैं। और इधर हम कुछ और आपको यहाँ के आकर्षित दृश्य को दिखाते हैं। ये यहाँ पे जो आए हुए हैं उनसे भी कुछ खास बातचीत करते हैं। मेरे साथ कुछ मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। आ, सर, आप भी घूमने के लिए आए हैं, यहाँ क्या क्या देखें?
हाँ हाँ। यहाँ तो बहुत है बच्चा लोग के लिए घूमने के लिए जगह है। हम लोग देवघर से आए हुए हैं।
तो अच्छा, आप ये देवघर गए थे लेकिन यहाँ पे रुके कुछ देखने के लिए रुक गए, तो यहाँ क्या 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 देखे आप?
यहाँ पर बस अभी घूमने आए हैं घू प्रवेश कर ही रहे हैं। अब उसके बाद यहाँ का देखें फॉरेस्ट बहुत है जो देखने लायक है।
बहुत सारा सामान है देखने
गाछ ब्रिज जो है और बच्चे लोग का खेलने के लिए बहुत अच्छा जगह है।
वो देख के जाएँगे यहाँ से।
मतलब अच्छा गार्डन है यहाँ, हर एक चीज़ देखने के लिए और खेलने के लिए बच्चे को भी मिल रहा है। तो आप ये देख लिए Mahaveer Vatika. अब मेरे बीच यहाँ घूमने के लिए आए हैं, थोड़ा इनसे भी बात करते हैं। क्या लग रहा है इस वाटिका, Mahaveer Vatika जो पार्क है, इसका खासियत कुछ बताइएगा, जो अभी आप घूम के आए हैं, क्या लग रहा है?
यहाँ अलग अलग ढंग के वृक्ष हैं जो आपको कहीं देखने को हमको नहीं लगता अभी के युग में मिलेंगे। कुछ पक्षियाँ हैं जो विलुप्त हो गई हैं वो यहाँ आपको देखने को मिलेंगे।
मतलब कहिए शहर के शोर से यहाँ बहुत ज़्यादा शांति है। स्वच्छ हवा, स्वच्छ पर्यावरण, एकदम आप कह सकते हैं दे, आपने देखा भी होगा, पूरा नीट एंड क्लीन एकदम सुंदर सा आपको लगेगा कि हम कहीं दूसरे जगह आए हैं, वो भी ये Bihar सरकार का कायाकल्प है किया हुआ।
ये आप माधोपुर में Mahaveer Vatika का आनंद सभी ले रहे हैं। यहाँ जो पक्षी विलुप्त हो गए थे वो भी यहाँ आते हैं और यहाँ पार्क जो है बहुत ही अच्छा हरा भरा दिख रहा है। अगर आप कभी देवघर आते हैं तो आप माधोपुर में ज़रूर रुकें और यहाँ का खासियत हम आपको दिखाते हैं। यहाँ से जो हम सबसे ऊंचे जगह पर हैं और आपको दिखा देना चाहते हैं, वहाँ देख लीजिए, वहाँ बहुत बड़ा सा झील है। वहाँ आते हैं बच्चे लोग और स्नान करते हैं और वहाँ से जब आप इधर राइट साइड लेते हैं तो एक्चुअली वहाँ पर देख सकते हैं आप बहुत ही बड़ा वृक्ष जो यहाँ चंदन का पेड़ बोला गया, चंदन और रुद्राक्ष, मतलब हर एक चीज़ का पेड़ यहाँ मौजूद आपको मिलेगा। आप अगर माधोपुर आते हैं, अगर आप देवघर जाते हैं तो एक बार यहाँ माधोपुर में रुक कर और इस जगह को ज़रूर देखें, क्योंकि अभी हम मौजूद हैं सबसे ऊंचे जगह पर। और यहाँ आपको दिखा देना चाहते हैं, यहाँ ये सब दर्शक आते हैं और यहाँ इस गार्डन का सब कुछ दृश्य देख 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 कर इंजॉय लेते हैं। तो मेरे बीच मौजूद हैं, क्या लग रहा है यहाँ देखने के लिए, क्या देखने के लिए आए हैं?
यही पार्क देखने आए हैं जो कि पहली बार हम आए हैं यहाँ पे और देख के बहुत ही अच्छा लग रहा है और विकसित भी हो रहा है धीरे धीरे।
हाँ, अच्छा लग रहा है। अच्छा, क्या क्या यहाँ देखे, यहाँ का खासियत क्या है, कुछ हमें बताइएगा?
कुछ अभी ज़्यादा खास तो नहीं दिखा है बस घूम रहे हैं।
घूम रहे हैं।
हम्म।
अच्छा, पेड़ पौधे बोला गया चंदन का और रुद्राक्ष का, क्या लग रहा है सही में है यहाँ पे?
हाँ है यहाँ पे सब।
और वहाँ पे जो वो आपको दिख रहा है, वो उधर जो झील है, झील देखने के लिए गए थे क्या?
नहीं झील तो नहीं गए अभी उधरे जा रहे हैं झील भी देखेंगे जाके।
अभी जा रहे हैं उधर झील देखने के लिए। और मेरे बीच मौजूद आप भी यहाँ ये माधोपुर पार्क देखने के लिए आए हैं, क्या लग रहा है, क्या आ, क्या इसका सच्चाई है?
हाँ जी। सच्चाई इसमें सच्चाई तो है मतलब अच्छा है ये घूमने के लिए जगह सही है।
कहाँ से आप कहाँ से आए हैं?
हम जसीडीह से आए हैं।
जस जसीडीह से ये आए हैं माधोपुर में और ये पार्क का एंजॉय ले रहे हैं और इनके बीच इनका साथी जो हैं सब अपना अपना फोटो खिंचवा रहे हैं। पार्क देखने में बहुत ही अच्छा है, आ, अच्छा अच्छा हरा भरा वृक्ष और झरना, पेड़ पौधे और यहाँ पक्षी भी आ, बोला गया है जो पक्षी विलुप्त हो गया था वो भी यहाँ आते हैं क्या?
हाँ आते हैं ना पक्षी बहुत ज़्यादा पक्षी आते हैं।
पक्षी भी यहाँ पे आते हैं।
हाँ हाँ हाँ।
तो यहाँ पक्षी भी जो विलुप्त हो गया है वो भी यहाँ पक्षी आती है। और यहाँ पे हम वृक्ष, झरना, नदियाँ सब जगह, हम सबसे ऊंचे जगह हैं, आपको हम दिखा देना चाहते हैं। बहुत ही अच्छा जगह है।